हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? JAIIB exam अगर मई 2024 में आप टारगेट कर रहे हो तो आपको ये वीडियो ज़रूर से देखना चाहिए, क्योंकि मैं इसमें कंप्लीट गाइडलाइन JAIIB जो मई 2024 में एग्जाम होंगे उनके बारे में बताऊंगा। स्पेशली अगर आप फर्स्ट टाइम एग्जाम दे रहे हो JAIIB के लिए तो आपको ये वीडियो तो ज़रूर से देखना चाहिए, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको Eligibility, एग्ज़ाम के पैटर्न, टाइमिंग और क्वेश्चंस कितने आएंगे और Syllabus क्या है, स्ट्रैटेजी क्या होनी चाहिए, फ्री रिसोर्सेज क्या अवेलेबल है, ये सारी चीज़ें आपको मैं बताने वाला हूँ वीडियो में। वीडियो को लास्ट तक ज़रूर से देखना, क्योंकि जो फ्री रिसोर्सेज है और स्ट्रैटेजी है वो मैंने लास्ट में बताऊंगा आपको, वो बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए। तो बहुत ऐसी चीज़ें हैं जो अगर एक दूसरे से कनेक्टेड है, वीडियो को स्किप करके देखेंगे तो वो चीज़ें नहीं समझ में आएंगी, तो लास्ट तक ज़रूर से देखना। चैनल पे अगर सब्सक्राइब नहीं किया है आपने, नए हो और नहीं किया है तो आप ज़रूर से कर देना, क्योंकि बहुत सारे टिप्स एंड ट्रिक्स आपको शॉर्ट्स के थ्रू, वीडियो के थ्रू आपको मिलते रहेंगे। तो चलिए आप अभी शुरू करते हैं JAIIB May 2024। सबसे पहले देखेंगे Eligibility क्या है। Eligibility ये एग्जाम को कौन दे सकते हैं, उनकी Eligibility क्वालिफिकेशन क्या होना है, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, एकेडमिक क्वालिफिकेशन क्या होना चाहिए। तो आप अगर बैंक में काम करते हैं, कोई भी एम्प्लॉय बैंक का या फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन का, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन या इंडस्ट्री का जो मेंबर है, मेंबर है IIBF का मेंबर बैंक है, वो एलिजिबल है ऑर्डिनरी मेंबर बनने के लिए। मतलब उनके कोई भी एम्प्लॉय इन दोनों इंस्टीट्यूशन से कोई भी एम्प्लॉय अगर मेंबर है IIBF के तो वो ऑर्डिनरी मेंबर बन सकते हैं। उनको जो डिग्री मिलेगी उसको बोलते हैं हम लोग JAIIB, ये junior associate of Indian Institute of Banking. जो मेंबर बैंक में नहीं है, एग्जाम का प्रिपरेशन कर रहे हैं या जिनका IIBF का एग्जाम निकल गया है, IBPS से बैंक PO, clerk या किसी भी बैंक का एग्जाम निकल चुका है, अब आप सोचते हैं कि थोड़ा बैंकिंग से रिलेटेड कोई कोर्स कर ले, तो आपके लिए DBF, DBF diploma in banking and finance आप कर सकते हैं। ये सेम चीज़ है, बट आप मेंबर ऑर्डिनरी नहीं, मेंबर में नॉन मेंबर के थ्रू आप लॉगिन कर सकते हैं। बेनिफिट क्या है JAIIB exam का, वीडियो में कमेंट्स करके अगर पूछना, अगर चाहते हो कि क्या बेनिफिट है, कितने सैलरी इंक्रीज करेगी, तो वीडियो में ज़रूर से कमेंट्स कीजिएगा। मैं दूसरा वीडियो उस पर बना दूंगा कि कितनी सैलरी आपकी इंक्रीमेंट होती है पर मंथ JAIIB और CAIIB क्रैक करने के बाद। तो ये तो हो गया कि ऑर्डिनरी मेंबर, आप कोई भी बैंक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन अगर आपका मेंबर है IIBF का तो आप ऑर्डिनरी मेंबर बन सकते हैं। दूसरा है एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, ट्वेल्थ पास होने चाहिए, आप ट्वेल्थ पास होने चाहिए तो आप ये एग्जाम मिनिमम क्राइटेरिया है ट्वेल्थ पास।
एक्सेप्शन है क्लरिकल ग्रेड में और सुपरवाइजरी स्टाफ के लिए ये एक्सेप्शनल है। अगर वहाँ के कोई हेड, आ, आपके ब्रांच हेड या फिर उस पर्टिकुलर डिपार्टमेंट के हेड अगर IIBF को ये लेटर लिखकर, एप्लीकेशन लिख करके देते हैं तो ये वेव ऑफ कर देते हैं। वैसे जूनियर स्टाफ के लिए जो ट्वेल्थ पास नहीं है। Eligibility for subordinate staff for bank, इनके लिए भी सेम है, इनको भी ट्वेल्थ पास होना मैंडेटरी है। तो ये हो गया आपका Eligibility क्राइटेरिया। नेक्स्ट देखते हैं, देखो JAIIB exam जो इस बार 2023 से पैटर्न चेंज हो गया, मई 2023 से। पहले तीन पेपर हुआ करते, लेकिन अब चार पेपर हैं। Four papers are there in JAIIB exam. First है Indian economy and Indian financial system, जिसको हम लोग बोलते हैं I E I F S short में, ठीक है। ये फर्स्ट पेपर है। सेकंड पेपर है principles and practices of banking, इसको हम लोग शॉर्ट में पी पी बी बोलते हैं। उसके बाद है accounting and financial management for banker, A F M short में बोलते हैं। और उसके बाद retail banking and wealth management, इसको बोलते हैं आर बी डब्ल्यू एम। ये फोर पेपर्स हैं JAIIB के एग्जाम में। JAIIB या डीबीएफ दोनों का स्ट्रक्चर, Syllabus सब कुछ सेम है। अगर आप किसी बैंक में एम्प्लॉई हो और आप किसी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन में एम्प्लॉई हो और वो इंस्टीट्यूशन और बैंक IIBF का मेंबर है तो you will get the JAIIB degree, otherwise आपको डीबीएफ का डिग्री मिलेगा, बस डिग्री का फर्क है, ठीक है। तो ये चार पेपर होते हैं JAIIB के एग्जाम में। अब आइए जो मई 2024 में कितने मार्क्स चाहिए आपको इसको एग्जाम को पास करने के लिए। एग्जाम को पास करने के लिए आपको इसमें 50 मार्क्स चाहिए। नीच पेपर कितने चाहिए? 50 मार्क्स चाहिए, बट एग्रीगेट आपको चाहिए 200, एग्रीगेट 200, 50 मार्क्स ईच, मिनिमम आपको 200 मार्क्स चाहिए पास होने के लिए। लेकिन IIBF ने एक थोड़ा सा आपको आसानी दे दिया है, एक आपको सुविधा दे दिया है, वो क्या कि थोड़ा सा आपको एक फ्रीडम है कि अगर मार्क्स आपका 50 से कम आता है लेकिन 45 से नीचे नहीं, तो भी आप पास कर सकते हैं फर्स्ट अटेम्प्ट में। ये क्राइटेरिया सिर्फ फर्स्ट अटेम्प्ट का है, फर्स्ट अटेम्प्ट, फर्स्ट अटेम्प्ट के लिए ये क्राइटेरिया है, वो मैं डिटेल से बताऊंगा आपको। तो ऐसे समझिए कि अगर आप एग्जाम दे रहे हैं, सिनेरियो 1 लेते हैं, ये आपका सिनेरियो है, सिनेरियो कि आपने IIBF में 49 लाया, सपोज कीजिए आप मई 2024 में टारगेट कर रहे एग्जाम, आप अपेयर हुए और आपको 49 आया, IIBF में, IIFS में, PPB में 44, AFM में 52 और RBW में 55 आया। तो आइडियली आप इस पेपर में 200 तो एग्रीगेट ले आए, लेकिन ये पेपर में आप फेल कर गए। क्यों? क्योंकि यहाँ पे आपको 44 आया सेकंड पेपर में, तो ये पेपर आप पास नहीं कर सकते, मिनिमम 45 चाहिए होगा। अब अगर आप दूसरी बार जब इस एग्जाम को देंगे तो कौन-कौन से पेपर पास किए हैं आप? यही दोनों पेपर पास किए। अब आपको नेक्स्ट टाइम जब देना होगा तो इस एग्जाम को ही देना पड़ेगा जिसमें 50 से कम आया। बट अगर आप एक मार्क्स अगर यहाँ पे 45 आ जाता तो आप ये JAIIB पास कर जाते हैं। उसी तरह ये सिनेरियो देखिए, इसमें भी मार्क्स 200 है बट 45, 46, यहाँ 44 आने के कारण ये पेपर, ये एग्जाम क्लियर इस दूसरे सिनेरियो में नहीं होगा, सिर्फ एक ही पेपर क्लियर माना जाएगा, वो है 65। इसी तरह आप इसमें आइए, ये 45, 46, 49, 60, 200, ये पेपर क्लियर है। सिनेरियो 3 मतलब बंदा पास हो गया, ये अगर इतने मार्क्स आते हैं, क्योंकि कोई भी 45 से नीचे नहीं है, तो इस पेपर में आप पास कर जाते हैं। इस पेपर में आप 50, 50, 62, यहाँ पे 44 आ गया, मतलब आप पास नहीं किए हैं। तो आपको नेक्स्ट टाइम जब एग्जाम देना होगा तो सिर्फ इस पेपर का देना होगा आपको, दैट इज RBWM का। तो ये एग्रीगेट मार्क्स 200 आपको लाने होंगे, मिनिमम 45। अब आइए कि इसमें अटेम्प्ट कितने मिलते हैं। देखो इसमें अटेम्प्ट 5 मिलते हैं। कितने मिलते हैं? टोटल 5 अटेम्प्ट आपको मिलेंगे, 5 अटेम्प्ट मिलेंगे और 3 इयर्स का टाइम फ्रेम होगा, और वो भी नॉन कंसेक्यूटिव अटेम्प्ट अलाउड है। ठीक है, नॉन कंसेक्यूटिव अटेम्प्ट अलाउड है। वो क्या है वो आपको मैं ऐसे ऐसे समझिए, लेट्स से कि एक टाइम फ्रेम है, आपने स्टार्ट किया मई 2024 में एग्जाम दिया, ठीक है, मई 2024 में आपने रजिस्ट्रेशन किया, यहाँ आपने फर्स्ट टाइम एग्जाम दिया, फिर क्या हुआ कि ये एग्ज़ाम आपने मिस कर गए, तो आपके लिए आइडियली फिर नवंबर 2024 में आपको सेकेंड अटेम्प्ट मिलेगा, लेकिन आप इसको भी मिस कर गए या पास नहीं कर पाए। फिर आपको मिलेगा मई 2025 में आपको फिर ये थर्ड अटेम्प्ट मिलेगा। फिर एक रजिस्ट्रेशन में, एक रजिस्ट्रेशन में आपको ये इतने अटेम्प्ट मिलते हैं फर्स्ट रजिस्ट्रेशन में। फिर आपके पास जो चौथा अटेम्प्ट होगा वो नवंबर 2025 में मिलेगा। फिर आपको मई 2026 में एक अटेम्प्ट मिलेगा, दैट्स इट। अब एक चीज बताइए, टोटल आपको थ्री इयर्स मिलते हैं, ये थ्री इयर्स मिलते हैं, नहीं एक अटेम्प्ट और मिलेगा आपको, दैट इज नवंबर 2026 में मिलेगा। अब ये IIBF क्या बोलता है कि ये या तो आप पाँच अटेम्प्ट में कंसेक्यूटिवली ले लीजिए या फिर इसको आप मिस करके यहाँ से आप पास कर लीजिए। टोटल आपको फाइव अटेम्प्ट मिलेगा, ये टोटल फाइव अटेम्प्ट मिलेगा, थ्री इयर्स का गैप मिलेगा, थ्री इयर्स का ड्यूरेशन है आपके पास पास करने के लिए, अटेम्प्ट आपको फाइव ही मिलना है। तो अब देखिए अगर इस सिनेरियो में आपने यहाँ से अटेम्प्ट करना शुरू किया, आप ये दोनों एग्जाम स्किप कर गए, ये दोनों स्किप करके आप नवंबर मई टू थाउजेंड, आप, मई, नवंबर टू थाउजेंड ट्वेंटी फिफ, अ, ट्वेंटी फाइव में आपने एग्जाम दिया, ये पास नहीं किए, तो स्टिल आपके पास ये दोनों चांसेस है। तो इसमें पाँच अटेम्प्ट ही मिलेगा आपको, सिक्स अटेम्प्ट नहीं मिलेगा, थ्री इयर्स का ड्यूरेशन है, अटेम्प्ट आपको फाइव ही मिलेगा। आप जहां से स्टार्ट कीजिए फाइव ही अटेम्प्ट मिलेगा आपको। क्लियर है? नॉन कंसेक्यूटिव है, मतलब ऐसा नहीं कि आपको यहाँ पे यहाँ पे कभी भी आप स्किप कर सकते हैं किसी भी एग्जाम को। फाइव अटेम्प्ट क्लियर अगर नहीं कर पाए तो आपको फ्रेश रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा, फ्रेश रजिस्ट्रेशन आपको करना पड़ेगा ये फाइव अटेम्प्ट में। क्लियर है? नेक्स्ट, फी क्या है एग्जाम का? एग्जाम का फी अगर फर्स्ट टाइम आप दे रहे हैं या सेकंड टाइम भी दे रहे हैं, फर्स्ट टाइम आपने रजिस्ट्रेशन करना है, आप मई 2024 टारगेट कर रहे हैं, इससे पहले आपने रजिस्ट्रेशन नहीं किया है, तो आपको 4000 प्लस टैक्सेस प्लस जो एप्लीकेबल जीएसटी है वो लगेगा आपको। उसके बाद अगर मान लेते ये फर्स्ट अटेम्प्ट में आपने क्लियर नहीं किया तो अब ये 4000 आपको नहीं देना है, आपको हर एग्जाम में ये 1300 प्लस टैक्सेस देना होगा। सपोज करो कि आपने मई 2024 में ये एग्जाम क्लियर नहीं किया, अब नेक्स्ट टाइम आप करेंगे एग्जाम देंगे तो पहले क्या होता था कि आप एक बार फर्स्ट टाइम रजिस्ट्रेशन कर लिए और आपको फोर अटेम्प्ट मिल जाते थे। अब ऐसा नहीं है। अब क्या है कि जितनी बार आप एग्जाम में अपेयर होंगे वो आपको एग्जामिनेशन फीस आपको देना पड़ेगा 1300 प्लस टैक्सेस। तो हर एक अटेम्प्ट में आपको उतना पैसा लगेगा फीस, ठीक है, 4000 प्लस टैक्सेस। ये हो गया एग्जाम फीस। अब आते हैं हम लोग नेक्स्ट मीडियम, हिंदी और इंग्लिश में ये एग्जाम कंडक्ट होता है ऑनलाइन मोड में। पहले ऑफलाइन होता था, वो बंद हो चुका है। अब ऑनलाइन मोड में आपको सेंटर पे जाना है और जाकर के एग्जाम देना है ऑनलाइन मोड में। जिस तरह आप आई बी पी एस का एग्जाम पीओ या क्लर्क का देते हैं, उसी तरह आप इसका भी एग्जाम देते हैं। चार पेपर हो गए हैं, Eligibility हम लोग समझ गए, पैटर्न आपका एग्जाम का मीडियम हिंदी और इंग्लिश और ऑनलाइन ही होता है। इसके अलावा pattern, duration and periodicity of exam, hundred questions आते हैं इस एग्जाम में, पूछे जाते हैं, 100 मार्क्स के होते हैं। क्वेश्चंस का जो मार्क्स होता है वो वेरी करता है। ज़्यादातर क्वेश्चन आपको 0.5 के मिलेंगे, 1 मार्क के मिलेंगे और 2 मार्क्स के भी मिलेंगे।
ये ज़्यादातर क्वेश्चन आपको इसमें ये ज़्यादा मिलेंगे, ये थोड़े कम, ये थोड़े कम, मिक्स रहेगा, लेकिन ये फिक्स नहीं है, मिक्स है बट फिक्स नहीं है। नेगेटिव मार्किंग नहीं होगा, कोई भी रॉन्ग आंसर के लिए आपको नहीं देना है। क्वेश्चन आएंगे 100 और एग्जाम का जो ड्यूरेशन रहेगा वो 2 आवर्स रहेगा एग्जाम का, 120 मिनट्स आपको मिलेंगे। तो ये थी पीरियोडिसिटी। अब आते हैं हम लोग बात करते हैं कि इसमें टोटल Syllabus क्या है, कितने पेपर आपको पढ़ने हैं इस एग्जाम को क्रैक करने के लिए। देखिए इसमें 4 पेपर्स है, जैसा कि आपको मैंने बोला आपको इसमें 4 पेपर्स हैं। अगर बात करें 4 Indian economy, Indian financial system की, तो इसमें ये पेपर जो है ये 4 अलग-अलग मॉड्यूल में डिवाइड हो गया, ए बी सी डी। इस A B C D module में अलग-अलग बैंकिंग कॉन्टेक्स्ट में अलग-अलग वर्टिकल हैं। जैसे अगर इसकी बात करें तो Indian economy and Indian economy के कॉन्टेक्स्ट में बात करनी है, ये fundamentals of Indian economy concept के बाद में बात करनी है। उसके बाद आपको बैंकिंग टर्म में Indian financial system, Indian financial system, ये दो पार्ट है। ये क्या है, ये पार्ट और ये पार्ट, ये दोनों अलग-अलग पार्ट। ये इंडियन इकोनॉमी है और ये इंडियन फाइनेंशियल सिस्टम है। Indian economy is nothing but, आपने अगर इलेवन ट्वेल्थ का अगर ये देखा है इंडियन इकोनॉमी एनसीईआरटी की बुक, तो आपको बस वही पढ़नी है इलेवन ट्वेल्थ, ये बस वही है Syllabus. लेकिन इसका वेटेज है 50% और इसका भी वेटेज है 50%। क्वेश्चन 50% यहाँ से आते हैं, 50% यहाँ से आते हैं। टोटल चैप्टर 45 है, टोटल मॉड्यूल 4 है। उसी तरह पीपीबी में अगर आप देखेंगे तो पीपीबी में टोटल मॉड्यूल जो है वो है 4 और चैप्टर है 45, A B C D. Module A में आपको 21 चैप्टर है, मॉड्यूल 2 में 20 चैप्टर है, मॉड्यूल 3 में 9 चैप्टर है, मॉड्यूल सी में 5 चैप्टर है। ये इतने सारे चैप्टर आपको पीपीबी में पढ़ने हैं 2024 मई एग्जाम के लिए। नेक्स्ट, नेक्स्ट, नेक्स्ट पेपर है अकाउंटिंग से रिलेटेड। JAIIB आपका इकोनॉमिक्स बैकग्राउंड, मतलब बैंकिंग से रिलेटेड जो इकोनॉमिक्स होना चाहिए वो आ-, आपकी जानकारी है कितनी, उसको आप जानते हैं, उसको टेस्ट करता है। उसी तरह आपको फिर पीपीबी जो प्रैक्टिसेस चलते हैं बैंक में और उनके प्रिंसिपल्स क्या है वो पीपीबी के थ्रू करता है। फिर बैंकिंग में जो अकाउंटिंग एंट्रीज होती है वो पेपर है AFM, accounting and financial management for bankers. इसमें भी आपको 4 मॉड्यूल है। कौन कौन है? 4 मॉड्यूल है। Module A, मॉड्यूल बी और मॉड्यूल सी। इस मॉड्यूल में ए में टोटल जो चैप्टर है 11, इसमें जो चैप्टर है 7, इसमें 10 और इसमें 7। ये टोटल 35 चैप्टर्स आपको accounting and financial management for bankers में पढ़ने हैं। फिर आते हैं आरबीडब्ल्यूएम में, इसमें जो टोटल चैप्टर हैं वो 26 हैं, जिसमें आप मॉड्यूल ए में 3 चैप्टर्स हैं, मॉड्यूल बी में 12 हैं और मॉड्यूल सी में 6 चैप्टर हैं और मॉड्यूल डी में 4 चैप्टर हैं। ये इतने सारे चैप्टर आपको आरबीडब्ल्यूएम में पढ़ना है। इसका डिटेल्स जो, आ, Syllabus का है, हर एक टॉपिक में कौन-कौन इंपॉर्टेंट है, कौन से टॉपिक आपको पढ़ने हैं मॉड्यूल वाइज, इसका मैंने एक वीडियो बनाया है जिसमें डिटेल्स है, वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मैंने दे रखा है, आप उसको देख लीजिएगा कि उस, उस वीडियो का लिंक, उसमें डिटेल्स एनालिसिस मैंने दिया है कौन-कौन से चैप्टर आपको पढ़ने हैं ये नए Syllabus में। तो ये इंडियन इकोनॉमी का मॉड्यूल वाइज चैप्टर वाइज ये एनालिसिस कंप्लीट हर पेपर का आप देख रहे हैं ना, ये वीडियो ऑलरेडी बन चुका है। तो इस वीडियो में हम लोगों ने देख लिया क्या क्या Syllabus है। अब आ जाइए, बस क्विकली एक चीज़ देख लेते हैं कि अब आपके पास रिसोर्सेज क्या है JAIIB क्रैक करने के लिए। फर्स्ट अटेम्प्ट में आप अगर आप चाहते हैं कि JAIIB क्रैक करें तो आपको पढ़ाई कैसे करनी चाहिए, रिसोर्सेज क्या, आप क्या करेंगे। आपके पास बुक्स है, ऑब्वियसली आपके पास बुक्स होंगे, बुक्स या स्टडी मटेरियल, इससे आप पढ़ाई करेंगे, एक तो वो हो गया। दूसरा क्या होता है, लाइव क्लासेस। आप आजकल लाइव क्लासेस बहुत सारे स्टूडेंट अटेंड करते हैं लाइव क्लासेस। तो बुक में अगर पहला क्या है, ये मैकमिलन की बुक, मैकमिलन की बुक, मैकमिलन की बुक रिकमेंडेड है आपको। ये बुक किसकी पढ़ सकते हैं आप, मैकमिलन की बुक आप पढ़ सकते हैं जो IIBF का रिकमेंडेड है। स्टडी मटेरियल आपको किसी अच्छे इंस्टीट्यूशन से मिल जाता है तो भी आप उसको रेफर कर सकते हैं। लाइव क्लासेस एक ऑप्शन है आपके पास जो आजकल ट्रेंड में है, लाइव क्लासेस आप ले सकते हैं। लेकिन लाइव क्लासेस वैसे वाला मत लेना जो चिल्ला चिल्ला के बोलते हैं यार 30%, यार 80% डिस्काउंट, यार 90% डिस्काउंट, वैसे वाले लाइव क्लासेस से मत लेना। वो सिर्फ और सिर्फ सेल करते हैं, वो आपको सिर्फ और सिर्फ गुमराह करते हैं, सिर्फ ये बोलते हैं। वो वैसे वाले को मत लेना जो चिल्ला चिल्ला के हर वीडियो में बोल रहे हैं अभी अभी का अभी अभी आप, आप इनरोल करेंगे तो 80% मिल जाएगा, अभी आप इनरोल करेंगे तो 70% मिल जाएगा। वैसे वाले से बचना, ठीक है, वो आप खुद ही समझदार हो। तो लाइव क्लासेस एक रिसोर्सेज अगर अच्छा मिल जाता है तो वेल एंड गुड।
दूसरा है रिकॉर्डेड क्लास। ये अगर आप अपने सेल्फ स्टडी करना चाहते हो, सेल्फ स्टडी करना चाहते हो तो रिकॉर्डेड क्लास है आपके पास, अपने हिसाब से जब आपको टाइम मिलता है तो आप पढ़ाई कर सकते हो। तो एक तो सेल्फ स्टडी हो गया, रिकॉर्डेड क्लासेस हो गया, और क्या रिसोर्सेज है, मॉक टेस्ट। ये इतने रिसोर्सेज होते हैं आपको JAIIB क्रैक करने के लिए, जिसमें से आपके पास इसमें इधर आप इस पे जाओ, इस पे जाओ, इस पे जाओ, ये आप स्किप नहीं कर सकते हैं। मॉक टेस्ट, मॉक टेस्ट कभी भी आप स्किप नहीं कर सकते हैं। <coughs> सबसे इंपॉर्टेंट मॉक टेस्ट होता है आपके एग्जाम प्रिपरेशन के लिए। और मॉक टेस्ट में भी देखो एक चीज क्या होता है ना, एक मॉक टेस्ट चैप्टर वाइज होता है। क्या होता है? चैप्टर वाइज, और एक होता है टॉपिक वाइज। टॉपिक वाइज आपके लिए ज्यादा अच्छा क्या है, ये टॉपिक वाइज है। क्यों? क्योंकि एग्जाम का जो पैटर्न है वो चेंज हो गया है, एग्जाम का पैटर्न जो है वो चेंज हो गया है। अब क्या होता है, कंसेप्चुअल एग्जाम के जो क्वेश्चन आते हैं वो कंसेप्चुअल क्वेश्चंस आते हैं जो आपको जानना है। तो टॉपिक वाइज जब भी पढ़ाई करो टॉपिक वाइज करो। मतलब, मतलब ये कि अगर आप कोई एक टॉपिक पढ़ रहे हैं Indian economy, Indian financial system से, सपोज करो कि इकोनॉमिक्स प्लानिंग इन इंडिया पढ़ रहे हो, ये एक चैप्टर है, आप इससे सपोज करो 25 टू 30 क्वेश्चन आपने सॉल्व कर लिया, 25 टू 30 क्वेश्चन सॉल्व कर दिया, तो is that enough, is that enough to crack JAIIB exam? अभी के सिनारियो में जो पैटर्न है ये इनफ नहीं है, क्योंकि आपको टॉपिक वाइज पढ़ने पड़ेंगे। चैप्टर और टॉपिक में क्या है, मतलब इस चैप्टर के अंदर आपको डेफिनेशन ऑफ इकोनॉमिक्स प्लानिंग है, इस टॉपिक से क्वेश्चन सॉल्व कीजिए, हिस्ट्री ऑफ इकोनॉमिक प्लानिंग है, इससे सॉल्व कीजिए, ऑब्जेक्टिव ऑफ इकोनॉमिक प्लानिंग है, इससे सॉल्व कीजिए, types of planning, achievement of planning, ये इससे सॉल्व कीजिए, फिर financial resources for 5 years plan, ये इतने टॉपिक हैं, इससे इन सबसे आपको सॉल्व करने पड़ेंगे, तब जाकर के आप कह सकते हैं कि yes I can crack JAIIB exam. तो बिना इसके आप क्रैक नहीं कर सकते हैं, नहीं कर सकते मतलब नहीं कर सकते हैं। ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। मॉक टेस्ट लगाना तो इंपॉर्टेंट है ही। रिकॉर्डेड क्लास, आप कोई भी रिकॉर्डेड क्लास जहाँ पे आप सेल्फ पेयर कोर्स कर सकते हैं, अपने हिसाब से कीजिए। लाइव क्लासेस अगर आपकी टाइमिंग मैच करती है, आपके पास टाइम अवेलेबल है सुबह और शाम मिला करके या शाम में, तो उस हिसाब से आप लाइव क्लासेस दे सकते हैं। लेकिन वैसे वाला क्लास मत करना जो चिल्ला चिल्ला के बोल रहे हैं 80% डिस्काउंट है, 90% डिस्काउंट है, आज ही इनरोल कर लो, आज ही ऑफर है। वैसे वाले से चिल्ला चिल्ला के, जिसमें फैकल्टी खुद ये बात बोल रहे, तो यार जो फैकल्टी पढ़ा नहीं रहे वो सेल कर रहे हैं, वो फिर उस पर मत जाना तुम। बुक्स में मैकमिलन रिकमेंडेड है, कहीं स्टडी मटेरियल अच्छा अगर मिल जाता है इंस्टीट्यूशन का तो आप ले सकते हो। मेरा भी मतलब मैं अगर MyOnlinePrep का करूं तो आप देख सकते हो, मैं वैसे वाले पार्ट में यकीन नहीं रखता हूँ जो चिल्ला चिल्ला के अपनी ही चीज़ों को बोल रहा हूँ। काफ़ी है जो स्टूडेंट जानते हैं कि हाँ वो कोर्स मटेरियल कैसा है, वीडियो लेक्चर कैसा है, लाइव क्लासेस कैसा होता है। तो इस पे अगर और आप बोलेंगे, कमेंट्स करेंगे तो कोई और वीडियो भी डिटेल से बना देंगे। हर एक टॉपिक जिस पे आप चाहते हैं वीडियो बनने, आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर करो। इस वीडियो पे मैं कोशिश करूंगा कि आपको एक नया वीडियो उस पर बना के दूं। चलो अब क्या है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, एक तो ये हो गया, ये ज़रूर से देखना। देखो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हो और आपको अभी तक पता नहीं है पैटर्न क्या है, तो एक बार ज़रूर से प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व करना। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व करने से क्या होता है, आपको एक आइडिया लग जाता है कि कितना आपको प्रिपरेशन करना है, टॉपिक कौन कौन सा और इम्पॉर्टेंट टॉपिक और मॉड्यूल कौन सा है, वेटेज हाई वेटेज वाले क्वेश्चन किस टॉपिक से आते हैं, वो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से आपको पता चल जाएगा। अब ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, ये तो IIBF तो फ्लैश करता नहीं है, मिलेगा कहाँ से? वो कभी भी IIBF मार्केट में तो आपको मिलेगा नहीं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन। तो देखो जो इंस्टीट्यूशन होते हैं, अच्छे इंस्टीट्यूशन, वो कलेक्ट करते हैं recalled questions, memory based question. ये बहुत सारे स्टूडेंट हैं जो शेयर करते हैं, बहुत बड़ा इंस्टीट्यूट है, बहुत सारे स्टूडेंट है, वो आकर के दो शेयर किए इस टॉपिक से, दो उस शेयर किए उस टॉपिक से, वो एक कलेक्शन बन जाता है, वो कोई कोई इंस्टीट्यूशन रखता है। ये फ्री रिसोर्सेज आपको, ये free resources previous year questions का आपको MyOnlinePrep पे मिल जाएगा। आपको क्या क्या मिलेगा इसमें, फ्री पीडीएफ आप डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ कि फ्री आपको डीबी इसका पीडीएफ कैसे मिलेगा, आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन। उसके बाद आपको फ्री अटेम्प्ट विद एक्सप्लेनेशन, अगर आप, अच्छा जो पीडीएफ होगा उसमें एक्सप्लेनेशन नहीं होगा क्योंकि उससे लेंदी हो जाएगा पीडीएफ, तो जो पीडीएफ है वो एक्सप्लेनेशन के बिना है। एक्सप्लेनेशन जानना है हर के लिए तो आपको अटेम्प्ट करना पड़ेगा, वहाँ पे वेबसाइट जा करके या आप ऐप में जा करके आपको अटेम्प्ट करना होगा MyOnlinePrep के। फिर क्या हमारे पास है, फुल लेंथ मॉक टेस्ट। जब आप ये कर ले, topic wise chapter wise mock test आप कंप्लीट कर ले, तो फुल लेंथ लास्ट के दिनों में जब exam ten days before, one week before, आप ज़रूर से फुल लेंथ मॉक टेस्ट दें, क्योंकि इससे आपको ये पता चलेगा कि एक्चुअल आप कहाँ पर हैं। You can gauge yourself where you are landing in real time examination, in realistic examination. If you appear in that exam, how, uh, much, uh, how many marks you can get on that particular exam. तो आप फुल लेंथ में आपको ही आइडिया लग जाएगा, तो ये ज़रूर से दे लास्ट के दिनों में।
फिर best strategy to crack JAIIB exam in one go, क्या हो सकती है बेस्ट स्ट्रैटेजी, कैसे इस एग्जाम को, अब ये तो Syllabus हो गया, अब इस एग्जाम को कैसे क्रैक किया जाए जल्द से जल्द एक ही बार में। देखो सबसे इम्पॉर्टेंट क्या होता है कि हम किसी भी एग्ज़ाम को क्रैक करने से पहले पहले एक रणनीति बनाते हैं। क्या बनाते हैं? रणनीति बनाते हैं। और उस रणनीति में हम लोग ये करते हैं कि हमारे पास रिसोर्सेज क्या-क्या हैं। तो सबसे पहले आता है कि when should I start, start आप कब करेंगे, पहला क्वेश्चन ये है। सारी चीज़ें आती है यहाँ से, व्हेन, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आप कब स्टार्ट कर रहे हैं JAIIB का एग्जाम, उसके बाद ही सारे स्ट्रैटेजी आएंगे। तो जब when, when, when should I start, उसके बाद जब क्या क्वेश्चन आएगा आपके माइंड में वो how should I start, उसके बाद फिर आप फिर सोचेंगे कि how much should I study. देखो एक आइडियल सिनेरियो में JAIIB, इससे पहले एक डेटा समझो। देखो टोटल पेपर कितने हैं, पेपर कितने हैं टोटल, टोटल पेपर यहाँ पे चार हैं, पेपर्स फोर हैं, I I F, I E I F S, P P B, A F M और R B W M. In total को चार मॉड्यूल में बांट दिया गया है, ए बी सी और डी, है ना। तो टोटल सिक्सटीन मॉड्यूल हैं, सिक्सटीन मॉड्यूल्स हैं। उसके बाद अगर आप I I F S, I E I F S, इसमें टोटल जो टॉपिक है फोर्टी फाइव चैप्टर्स हैं, फोर्टी फाइव चैप्टर्स हैं। ये देखिए, देखिए ये टोटल फोर्टी फाइव चैप्टर्स हैं आपको पढ़ने हैं इस बुक में टोटल। उसी तरह उसी तरह आप टोटल मॉड्यूल्स कितने हैं, सिक्स। आई आई एफ एस में टोटल फोर्टी फाइव चैप्टर्स हैं। पीपीबी में आपको, पीपीबी में आपको, पीपीबी में आपको पीपीबी में आपको पीपीबी इसमें आपको 55 चैप्टर्स हैं। उसके बाद चैप्टर्स है जो afm, afm में कितने चैप्टर हैं? afm में आपको जो चैप्टर हैं वो 35 हैं। आरबी एंड आरबीडब्ल्यूएम, आरबीडब्ल्यूएम में टोटल 30 चैप्टर्स हैं। ये इतने सारे चैप्टर हैं, मतलब 165 चैप्टर्स आपको पढ़ने हैं, ठीक है। 165 चैप्टर में अगर आई आई I F S का सिंगल बात करेंगे तो इसमें टोटल 840, 840, 640, 640, 930, उसके बाद ये 630, 640, इतने सारे पेजेस हैं सारे बुक के, मतलब टोटल आपको 2800 पेजेस आपको पढ़ने हैं JAIIB exam के लिए in order to cover 100% syllabus. 100% syllabus आप कवर करने के लिए आपको एक सौ पैंसठ, one hundred and sixty five chapters जो two hundred, two thousand eight hundred pages में है वो आपको कवर करने पड़ेंगे। अब आपकी स्ट्रैटेजी क्या होगी? क्या आप इस एग्ज़ाम को एक महीने के preparation में क्रैक कर सकते हैं? क्या आप एग्ज़ाम को दो महीने के preparation में क्रैक कर सकते हैं? क्या आप इस एग्ज़ाम को थ्री मंथ के preparation में क्रैक कर सकते हैं? आपका क्वेश्चन होगा कि इन आइडियल सिनेरियो कितने, कब हम लोग preparation शुरू करें कि हम लोग हंड्रेड परसेंट नहीं तो एट्टी परसेंट Syllabus को हम लोग कवर कर लें। आइडियल सिनेरियो में हंड्रेड परसेंट आपको कवर करना है। अगर आप आइडियल सिनेरियो में थ्री टू फोर मंथ्स अगर आप preparation कर रहे हैं एग्जाम के पहले थ्री टू फोर मंथ्स, तो आपका हंड्रेड परसेंट कवरेज हो जाएगा, हंड्रेड परसेंट कवरेज हो जाएगा। उसके लिए आपको पढ़ना कितना पड़ेगा, उसके लिए आपको पढ़ना कितना पड़ेगा? How much should I study? दो घंटे, टू आवर्स, टू आवर्स आपको डेली पढ़ाई करनी पड़ेगी आपको हंड्रेड परसेंट कवर करने के लिए। हंड्रेड परसेंट पूरे Syllabus को कवर करने के लिए, मतलब वन हंड्रेड सिक्सटी फाइव टॉपिक्स को कवर करने के लिए आपको टू आवर्स डेली पढ़ने पड़ेंगे, थ्री टू फोर मंथ्स, तब आप हंड्रेड परसेंट कवर कर लेंगे। अब आप बोलेंगे नहीं मैं थ्री मंथ्स में तो नहीं कर पाया, टू मंथ्स में क्या होगा? टू मंथ्स में होगा तो आप यहाँ आवर्स को टू मंथ्स और दूर दे दिए आप। अगर फोर आवर्स डेली पढ़िए, फिर आप फोर आवर्स पढ़िएगा, ये परसेंटेज आपका कम हो जाएगा, एट्टी परसेंट चांस Syllabus आप कवर करेंगे। फिर आप बोलेंगे नहीं यार मैं एक मंथ में ही कवर करना चाहता हूँ, एक मंथ ही मेरे पास है, वन मंथ के preparation में मैं चाहता हूँ कि इसको क्रैक कर लूँ, तो वन मंथ के लिए फिर आपको इसमें फिर two hours six hour daily पढ़िए, और इसका परसेंटेज घट करके 60% आ जाएगा, Syllabus आप कवर कर पाएंगे। तो जैसे जैसे आपका प्रिपरेशन का लेवल 4 मंथ करते हैं, 3 मंथ्स, 2 मंथ, 1 मंथ, तो इसमें क्या होता है 100%, फिर 80%, उसके बाद ये 60% मान के चलते हैं, 60%, ये 80% और 1 मंथ में 50, 50 टू 60 मान के चलें, ये परसेंटेज आपके पास होने के परसेंटेज हो जाते हैं। फिर आप डिपेंडेंट हो जाते हैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस पे, इंपॉर्टेंट टॉपिक पे, जो आइडियल सिनेरियो में रिकमेंडेड नहीं है। तो अगर आपको JAIIB preparation करने हैं तो उसके लिए आपको 3 टू 4 मंथ्स आपको प्रिपरेशन पहले करने होंगे। उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। आपको अगर कुछ भी इसमें कमेंट्स करना है, कोई भी टॉपिक जानने हैं, नई चीज़ें जाननी है, उसके लिए ज़रूर से आप कमेंट्स कीजिए। मैं कोशिश करूंगा कि उस टॉपिक से उसका नया वीडियो आपको बना करके अवेलेबल करा दूं। ऑल द बेस्ट। अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर से कर देना। Thank you.